फ्रेंड्स, एक बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है SpiceJet से। इस कंपनी ने पिछले कई महीने से अपने एयरक्राफ्ट के लीज का पैसा लीज कंपनियों को नहीं दिया है, जिस कारण से ये लीज की कंपनियां अपने लीज पर दिए हुए एयरक्राफ्ट वापस ले सकती है। ये उन लोगों के लिए चिंता की बात हो सकती है जिन्होंने SpiceJet में इन्वेस्टमेंट किया है या फिर जिनका टिकट कैंसिल होने से SpiceJet में पैसा फंस चुका है। या आप लोग किसी भी तरीके से SpiceJet से बिलोंग करते हैं तो आप इस वीडियो को पूरा देखें, क्योंकि हम इसमें SpiceJet से जुड़ी कई बातें आपको बताने वाले हैं। ये मामला दो लीजिंग कंपनियों से बिलोंग कर रहा है जो SpiceJet से बातचीत कर रही हैं अपने विमान को वापस लेने के लिए। इनमें से एक लीजिंग कंपनी इस साल के शुरुआत से ही SpiceJet से बातचीत में लगी है कि उसको उसके विमान वापस किए जाए, क्योंकि SpiceJet मेंटेनेंस और लीज रेंट का पैसा पे नहीं कर पा रही है। वहीं सूत्रों से प्राप्त जानकारी के अनुसार एक दूसरी लीजिंग कंपनी भी SpiceJet से बातचीत कर रही है कि उसको उसके विमान वापस कर दिए जाएं। आपको बता दें कि लीजिंग कंपनी SpiceJet के लगभग 10 विमान वापस ले सकती हैं। हमें इस न्यूज़ की जानकारी बिजनेस स्टैंडर्ड से मिली है। आपको बता दें कि बिजनेस स्टैंडर्ड वालों ने जब इस बात की जानकारी SpiceJet से पूछनी चाहिए तो SpiceJet ने इस मामले को पूरे तरीके से झूठ और निराधार बताया। फ्रेंड्स, आपको बता दें कि कोरोना वायरस के बढ़ते असर के बाद एयरलाइन कंपनियों का उड़ना बंद हो चुका है, जिससे कि ये एयरलाइन कंपनियां अब अपना रेवेन्यू जनरेट नहीं कर पा रही हैं। इसके अलावा जो लीजिंग कंपनियां हैं वह अपने लीज रेंट के पैसों के लिए भी इन एयरलाइन कंपनियों के पीछे पड़ी हुई है। इसके अलावा एयरलाइंस के बाकी नॉर्मल खर्चे जैसे कि एम्प्लॉय की सैलरी, मेंटेनेंस और अदर एक्सपेंसेस इन एयरलाइन कंपनियों को डुबोता जा रहा है। SpiceJet के पास 2019 में कुल मिलाकर 119 एयरक्राफ्ट थे, जिनमें से ज़्यादातर विमान लीज पर लिए हुए थे। इन सब के अलावा SpiceJet ने अपने एम्प्लॉइयों की सैलरी भी काटनी शुरू कर दी और इसके अलावा 30% की सैलरी कंपनी के मैनेजिंग डायरेक्टर अजय सिंह ने खुद कटवाई है। फ्रेंड्स, उम्मीद करते हैं कि आप SpiceJet की मौजूदा कंडीशन समझ चुके होंगे। SpiceJet ही क्या, इस समय सभी एयरलाइन कंपनियां बुरी हालत में फंस चुकी हैं। हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि आप इस समय SpiceJet से कुछ भी ट्रांजैक्शन करने से पहले पूरी रिसर्च कर लें। फ्रेंड्स, ज़्यादा जानकारी के लिए इस न्यूज़ का लिंक हम वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देंगे, जहां पर आप क्लिक करके इस न्यूज़ के बारे में ज़्यादा जानकारी पढ़ सकते हैं। आप लोग ये कहते हैं कि हम लोग हमेशा बैड न्यूज़ देते हैं, लेकिन फ्रेंड्स अभी सिर्फ बैड न्यूज़ ही आ रहा है। गुड न्यूज़ जैसे ही आएगा तो हम आप तक सबसे पहले ज़रूर शेयर करेंगे।